इन सब गैरेजेस को देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि ये ऐसी कुछ कंपनीज की शुरुआत थी जिनकी अब वैल्यूज़ मिलियंस में है, जैसे अमेजॉन, एप्पल या गूगल। एंड जैसे कि हम सब जानते हैं, हर बड़ी चीज़ की शुरुआत छोटे से ही होती है। तो आज हम भी एक ऐसे ही बिजनेस की बात करेंगे जिसे इंडिया में ही नहीं बल्कि वर्ल्ड वाइड में पहचाना जाता है। Hello everyone, welcome back to Finology ticker. मैं हूं कीर्ति और आज हम बात करेंगे HDFC bank की success story की और देखेंगे कि कैसे Aditya Puri जी ने इस बैंक को इंडिया का नंबर वन बैंक बनाया। जब भी HDFC की बात होती है तो आदित्य जी का नाम ऑटोमेटिकली हमें याद आ जाता है। आदित्य जी पिछले 25 सालों से HDFC के CEO रहे हैं एंड रिसेंटली उन्होंने retirement लिया है। वैसे तो उन्हें अपने expertise, leadership quality and best CEO के लिए जाना जाता है, बट वो कुछ चीज़ों के लिए काफ़ी पर्टिकुलर थे। जैसे उन्होंने एक बार ऑफिस की कॉस्ट कटिंग करने के लिए अपने एम्प्लॉयज़ को ये कह दिया था कि अगर आपको चाय या कॉफ़ी पीनी है तो आप अपने घर से कप्स एंड मग्स लाएं, क्योंकि डिस्पोजल कप्स में कंपनी का बहुत खर्चा होता था। अब आप सोचेंगे कि डिस्पोजल पे इतना खर्चा कहाँ से हो रहा होगा, राइट? बट ऐसा करते करते उन्होंने सारे ब्रांचेस का मिला के अराउंड 50 लैक्स का कॉस्ट सेव कर लिया था। इसके अलावा आपने देखा होगा कि बैंक से हमें डायरीज एंड कैलेंडर्स वगैरह मिलते हैं, बट उन्होंने इस चीज़ को भी लिमिटेड प्रोवाइड किया था। आज के डेट में HDFC bank one of the largest private sector bank है और बहुत सारे ब्रांचेस भी हैं एंड बड़े-बड़े ऑफिसेज भी हैं। बट आपको सुन के हैरानी होगी कि जब HDFC bank अपना ऑपरेशन स्टार्ट कर रही थी तो उन्होंने अपना बैक ऑफिस एक इंडस्ट्रियल शेड से स्टार्ट किया था, जहां पर वो हर रोज़ कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स फेस करते थे, जैसे चूहों का वायर काट लेना, पूरे फ्लोर पे electricity wires and power cut and और भी बहुत सारे। इनफैक्ट स्टार्टिंग में उनके पास प्रॉपर मीटिंग रूम्स नहीं थे, तो उन्होंने एक पीपल के पेड़ के नीचे ट्रेनिंग सेशंस लेना स्टार्ट किया। ऑल्दो उन्होंने फ्रंट ऑफिस हमेशा से ही बहुत अच्छा रखा ताकि कस्टमर्स को एक एक्सपीरियंस दे सके, बट ये भी उन्होंने काफ़ी जल्द ही रियलाइज़ किया कि कस्टमर को फैंसी ऑफिसेस नहीं बल्कि smooth transactions and fast services चाहिए, एंड उन्होंने इस चीज़ पे वर्क करना स्टार्ट किया। और HDFC पहली ऐसी बैंक है जिन्होंने अपने हर सिस्टम को सेंट्रलाइज किया, जिससे कस्टमर का यूज़र एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा था। इस जर्नी की शुरुआत तब हुई थी जब Deepak Parekh जी, जो कि HDFC लिमिटेड के चेयरमैन हैं, उन्होंने आदित्य जी को ऑफर दिया कि इस बैंक को वो रन करें, क्योंकि दीपक एंड आदित्य जी काफ़ी अच्छे फ्रेंड्स थे एंड दीपक जी ये बहुत अच्छे से जानते थे कि आदित्य जी ही इस बैंक को चलाने के लिए राइट पर्सन है। आदित्य जी को जब ऑफर दिया गया था तब वो मलेशिया के सिटी बैंक के CEO थे एंड उन्हें बैंकिंग सेक्टर में ऑलरेडी ट्वेंटी ईयर्स का एक्सपीरियंस था। उन्होंने ये ऑफर एक्सेप्ट किया बट एक ही कंडीशन में, जो कि थी उन्होंने दीपक जी से फ्री हैंड चाहिए था, that is without any interference bank को ऑपरेट करना। एंड दीपक जी ने इस चीज़ को हाँ किया। जैसे कि Aditya Puri जी ने फॉरेन बैंक्स के साथ काम किया हुआ था, जिसकी वजह से वो जानते थे कि उन्हें इंडियन मार्केट में क्या ऑफर करना है। उन्होंने ये देखा कि पब्लिक सेक्टर बैंक के पास बहुत अच्छा डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है एंड इवन मनी पावर भी है, बट अच्छे प्रोडक्ट्स नहीं हैं। वहीं फॉरेन बैंक्स के पास अच्छे प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज देने की कैपेबिलिटीज़ हैं, बट नेटवर्क नहीं है। तो उन्होंने इन दोनों चीज़ का कॉम्बिनेशन प्रोवाइड करने का डिसाइड किया। Generally public sector banks customer को अच्छी सर्विस नहीं प्रोवाइड कर पाते एंड ये चीज़ अभी भी आपने देखी ही होगी, बट वहीं private sector banks customer service को काफ़ी इंपॉर्टेंस देते हैं। HDFC bank ने अपनी शुरुआत कॉरपोरेट लेंडिंग से की थी, बट जैसे जैसे इकोनॉमी में चेंजेस आए तो उन्होंने रिटेल सेगमेंट को भी टारगेट करना स्टार्ट किया। कासा रेशियो बढ़ाने के लिए उन्होंने low cost corporate salary accounts open कराए एंड उन्होंने साथ ही ये देखा कि बड़े-बड़े कंपनीज जैसे कि टाटा एंड बिरला के लिए फाइनेंसिंग तो बहुत ईजी बात है, बट उनके कस्टमर्स एंड सप्लायर्स के लिए बहुत डिफिकल्ट। तो उन्होंने इस चीज़ को टारगेट किया एंड उन्होंने हर वो बड़ी कंपनी के वेंडर्स एंड डीलर्स को ऑन बोर्ड किया एंड लोन्स प्रोवाइड किए विथ लो इंटरेस्ट रेट्स। पर ऐसा करके उन्होंने पूरा एक चेन क्रिएट कर लिया। इवन उन्होंने रिटेलर्स को टारगेट करने के लिए पीओएस यानी point of sales machine free में प्रोवाइड किया एंड इन रिटर्न उन्होंने अपना करंट अकाउंट ओपन कराने के लिए कहा HDFC में। सेम चीज़ अगर आप आज की डेट में देखेंगे तो अब वो ई कॉमर्स साइट्स को टारगेट कर रही है। जब भी आप फ्लिपकार्ट या मिंत्रा खोलेंगे तो आपको बैंक्स ऑफर्स दिखते हैं एंड जनरली HDFC के बैंक ऑफर्स हमेशा ही रहते हैं, जिससे हम जैसे कस्टमर्स उनके क्रेडिट कार्ड्स वगैरह के लिए अप्लाई कर देते हैं। और ऐसा करते करते उनका कस्टमर बेस बढ़ता चला गया एंड उन्होंने अपने और भी प्रोडक्ट्स को ऑफर करना स्टार्ट किया। आज आप देखेंगे तो HDFC group almost हर फील्ड में आगे है, जैसे कि HDFC mutual fund, HDFC life, HDFC Ergo etcetera. ये उनकी एक क्रॉस सेलिंग की टेक्निक थी जिससे कि वो कस्टमर्स को अपने पास रिटेन कर सके। क्रॉस सेलिंग का मतलब कि अगर कोई एक पर्सन का HDFC में अकाउंट है तो बैंक ये ट्राई करती है कि आपके सारे ही इन्वेस्टमेंट्स, इंश्योरेंस, एफडीज सब उसी बैंक के पास हो। I am sure कि अगर आप कभी भी कोई भी बैंक विजिट करते हैं तो आपका बैंकर ज़रूर आपको क्रॉस सेल करने का ट्राई करता होगा। अगर हाँ तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ऐसा एक्सपीरियंस आपको किस बैंक के साथ हुआ है। आपने कभी ये सुना है कि कोई बहुत ही टेक्नोलॉजी ड्रिवन हो बट वो फ़ोन्स यूज़ नहीं करता हो? नहीं, राइट?
हमने भी नहीं सुना था। बट आदित्य जी ऐसे तो खुद फ़ोन यूज़ नहीं करते, बट उन्हें हर एक टेक्नोलॉजी के बारे में हमेशा पता रहता है और उनका हमेशा से मोटिव रहा है टेक्नोलॉजी के थ्रू बैंकिंग सर्विसेज को ईजियर एंड सिंप्लीफाई करना। एंड ये सेम चीज़ आईसीआईसीआई भी फॉलो करती है अपने बैंकिंग बिजनेस के लिए। ICICI bank and HDFC starting से ही राइवल रहे हैं, बट आईसीआईसीआई हर चीज़ को पहले करने की ट्राई करती है एंड वो क्विकली किसी भी अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर लेती है, और वहीं HDFC वेट करती है अपॉर्चुनिटीज़ के लिए एंड एंड में वो विनर रहता है, क्योंकि HDFC हमेशा दूसरों के एक्सपीरियंसेस से पेशेंटली सीखता है एंड then किसी न्यू बिजनेस या टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करता है। एंड ये चीज़ HDFC ने अपने एक इंसिडेंट से सीखा था। जब HDFC bank का इनॉग्रेशन हुआ था तब उन्होंने मिस्टर मनमोहन सिंह जी को इनवाइट किया था एंड आदित्य जी उन्हें एटीएम वर्किंग का डेमो दे रहे थे एंड डेमो देने के लिए उन्होंने एक डमी कार्ड बनवाए थे एंड जब उन्होंने उस डमी कार्ड को यूज़ किया तो मशीन ने कुछ आगे प्रोसेस ही नहीं किया एंड इस चीज़ से HDFC ने कुछ सीखा एंड आगे से वो भले थोड़ा लेट चीज़ों को अडॉप्ट करती है बट जब करती है तो पूरे परफेक्शन के साथ करती है। आज भी HDFC bank technology को एक डिफरेंशिएटर मानती है एंड उन्हीं प्रोडक्ट्स को एडवर्टाइज करती है जो टेक्नोलॉजी को सुपीरियर रखते हों। HDFC bank पहली प्राइवेट लेंडर है जो एक साल कंप्लीट होने से पहले ही पब्लिक हो गई थी एंड वो अराउंड 55 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब्ड हुई थी। अगर आप आज की डेट पे HDFC bank का शेयर देखेंगे तो वो अराउंड ग्यारह सौ रुपये के आसपास चल रहा है। तो अगर उस टाइम किसी ने टेन थाउजेंड रुपीज़ भी इन्वेस्ट किया होता तो उसकी वैल्यू आज 81 लाख होती। अगर हम इसे फॉरेन बैंक से कंपेयर करें तो बाहर की बैंक्स जनरली एक से भी कम के पीबी पे ट्रेड कर रही होती है एंड वहीं HDFC bank का PB around three to four times रहता है, यानी इन्वेस्टर्स को उनकी नेट एसेट वैल्यू का फोर टाइम्स देने के लिए रेडी है। इन्वेस्टर्स का ट्रस्ट देखते हुए Aditya Puri जी ने हर स्टेप को स्लोली एंड स्टेडिली लिया। पहले उन्होंने कॉर्पोरेट लेंडिंग से स्टार्ट किया एंड जब बैंक थोड़ी सी स्टेबल हुई एंड और ब्रांचेस ओपन करने के लिए रेडी थी तब उन्होंने रिटेल सेगमेंट को टारगेट किया। देन उन्होंने रूरल सेगमेंट को टैप किया एंड छोटे छोटे शॉपकीपर्स एंड एंटरप्रेन्योर्स को लोन देना स्टार्ट किया। उन्होंने ये रियलाइज़ किया कि रूरल सेक्टर्स में लोगों के पास काफ़ी ज़्यादा गोल्ड रहता है एज एन इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट, जिन्हें वो मोनेटाइज कर सकते हैं एंड देन उन्होंने गोल्ड लोन देना भी स्टार्ट किया। आदित्य जी का विजन तो वर्ल्ड क्लास बैंक बनाना था, बट बैंकिंग को सिंप्लीफाई करते हुए उन्होंने इंडियन बैंक को इतना अच्छा बनाना था जिससे वो ग्लोबल पैरामीटर्स पे कम्पीट कर सके। अगर आप नोटिस करेंगे तो HDFC ने कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड कभी नहीं किया है। जैसे for example most of the bank saving account पे ऑटो स्वीप फीचर प्रोवाइड करती है, बट HDFC अभी भी ये फीचर को बहुत ही लिमिटेड लोगों को प्रोवाइड करती है, क्योंकि अगर वो ऐसा करेंगे तो उनकी कॉस्ट इंक्रीज होती है, क्योंकि उन्हें हायर इंटरेस्ट रेट देने पड़ते हैं। ऐसा करके वो अपनी कॉस्ट एफिशिएंसी बना के रखते हैं। जब उन्होंने बैंक के सारे ब्रांचेस के सिस्टम को सेंट्रलाइज किया, उन्हें ये पता था कि भले ही आज उन्हें हैवी सर्विसेज के लिए काफ़ी कॉस्ट पे करनी पड़ रही है, बट लॉन्ग टर्म के लिए ये कॉस्ट डेफिनेटली वर्थ रहेगी। उन्होंने उन्हीं चीज़ों पे स्पेंड किया जिसे वो जस्टिफाई कर सकते थे एंड स्टार्टिंग से ही ये कल्चर को अडेप्ट किया, spend less and spend smart. वैसे स्मार्टनेस उन्होंने सिर्फ कॉस्ट कटिंग में नहीं रखी थी, इनफैक्ट अपने रिस्क एक्सपोजर में भी शो की थी। उन्होंने उन्हीं इंडस्ट्रीज़ को काफ़ी लिमिटेड एक्सपोजर दिया जो बहुत ही रिस्की थे, जैसे कि airlines, real estate, NBFC, hotels, film financing. उन्होंने इन सेगमेंट को बैन नहीं किया है कोई भी लोन देने से, बट जब भी लोन देना हो तो काफ़ी कॉशियस रह के दिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, उन्होंने विजय माल्या के ब्रूइंग बिजनेस को लोन तो दिया था, बट एयरलाइन बिजनेस को नहीं। तो इससे आप ये समझ सकते हैं कि उन्होंने अपने बिजनेस एंड फ्रेंडशिप को हमेशा अलग रखा था। एंड ऐसा करके HDFC ने हमेशा अपना कस्टमर का ट्रस्ट गेन किया है एंड वो कभी भी कोई भी स्कैम या कंट्रोवर्सी में इन्वॉल्व नहीं हुई, जैसे कि बाकी बैंक्स होती है जैसे ICICI, PNB, SBI। ग्लोबली कोई भी बैंक लैक ऑफ टेक्नोलॉजी या प्रोडक्ट्स की वजह से कभी फेल नहीं होती, वो फेल होती है अपने रिस्क मैनेजमेंट की वजह से। एक अच्छी banking is all about keeping things simple and basics पे फोकस करना एंड हमेशा अपने रिस्क के लिए कॉशियस रहना। एंड HDFC ने भी यही चीज़ हमेशा इम्प्लीमेंट की। ऑल्दो HDFC को बर्थ Deepak Parekh जी ने दिया एंड उन्होंने ही कोर टीम को डेवलप किया था, बट वो Aditya Puri जी थे जिन्होंने HDFC को यहाँ तक पहुँचाया है। आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो। अगर आप चाहते हैं कि हम ऐसे ही सक्सेसफुल लोगों की सक्सेस स्टोरीज़ को अनफोल्ड करें तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब तो बनता है। Thank you.